चलिए हम एक त्रिभुज बनाते हैं। मान लेते हैं इस भुजा की लंबाई है छह, इस भुजा की लंबाई मान लीजिए ये है दस, और यहाँ इस भुजा की लंबाई है x। और अब हमें देखना यह है कि कितना बड़ा या कितना छोटा हो सकता है इस x का मान, और कितनी बड़ी या छोटी होगी ये हरी भुजा। तो पहला प्रश्न है कि यह भुजा कितनी छोटी हो सकती है। अब अगर हमें इसे छोटा करना है तो हमें इस हरे कोण को यहाँ पर दिस एंगल ओवर here इसे भी हमें छोटा करना होगा। मतलब इस कोण को जितना छोटा हो सकता है, उतना छोटा करना होगा। आइए शुरू करते हैं। और यह है हमारी भुजा 10, इसे यहाँ बनाते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, इस गुलाबी भुजा की लंबाई है 10। अब इस कोण को हम छोटा करते जाएँगे जब तक ये शून्य के बराबर ना हो जाए। और अगर ये कोण वाकई शून्य के बराबर हो जाए तो ये अपभ्रष्ट यानी डिजेनरेट त्रिभुज बन जाएगा। इसकी एक ही डायमेंशन रह जाएगी। तो जैसे ही हम शून्य की ओर बढ़ते हैं, ये भुजा छह निकट होती जाती है इस भुजा दस के। और आप कल्पना कर सकते हैं कि जब ये भुजा वास्तव में इसके इतने निकट आ जाती है तो क्या हो सकता है? ये अपभ्रष्ट त्रिभुज बन जाएगा। अब अगर आप चाहते हैं कि बिंदु यहाँ पर अत्यधिक से अत्यधिक निकट आ जाए इस बिंदु के यहाँ पर, यानी x की लंबाई कम से कम हो जाए, तो सबसे सही तरीका है कि आप इस कोण को छोटा करते जाएँ जब तक ये शून्य के बराबर ना हो जाए। तो आइए ऐसा करके देखते हैं। ये देखिए, कोण इसके कितने समीप आ गए हैं। ये भुजा छह है, x की लंबाई कम होती जा रही है और इस कोण को हम छोटा करते जाएँगे till we get a degenerate triangle, यानी अपभ्रष्ट त्रिभुज। तो इस भुजा की लंबाई है 10 और कोण है बराबर शून्य के। हम इस कोण की बात कर रहे हैं, इस नीली भुजा की लंबाई है 6, तो कितनी दूरी होगी इस बिंदु और इस बिंदु के मध्य की, क्योंकि यह दूरी है लंबाई x की। तो डिजेनरेट के केस में यह लंबाई यहाँ पर है x, और हम जानते हैं कि 6 जमा x होगा बराबर 10 के। तो यहाँ अपभ्रष्ट यानी डिजेनरेट की स्थिति में x बराबर है 4 के। पर अब हम इसे एक वास्तविक त्रिभुज कैसे बना सकते हैं? अभी तो x बराबर है 4 के और ये बिंदु इतने समीप आ गए हैं कि त्रिभुज डिजेनरेट हो गया है एक रेखाखंड में। अब इसे एक वास्तविक त्रिभुज बनाने के लिए x को बड़ा होना होगा 4 से। अब चलिए इसे एक अलग तरीके से देखते हैं, कितना बड़ा हो सकता है x। तो x का मान बढ़ाने के लिए हमें पहले इस हरे कोण को बड़ा करना होगा, दिस ग्रीन एंगल here. तो चलिए कोशिश करते हैं। आइए एक बार फिर से हम अपनी 10 भुजा को बनाते हैं और ये रही हमारी 10 भुजा और 10 साइड। अब हमें इस कोण को बड़ा करना होगा। तो पहले बनाते हैं अपनी भुजा 6 इस प्रकार से, और ये देखिए हमारा कोण कितना बड़ा हो गया है, करीब 180 डिग्री के।
लेकिन 180 डिग्री पर हमारा त्रिभुज एक बार फिर से परिवर्तित हो जाएगा एक रेखाखंड में, एक अपभ्रष्ट त्रिभुज बन जाएगा। तो यह है हमारी हरी भुजा, जिसकी लंबाई x है, और हम कोशिश कर रहे हैं अधिक से अधिक दूरी रखने की इस बिंदु और इस बिंदु के मध्य में। तो यह लंबाई होगी x की, और अब देखते हैं इसकी अपभ्रष्ट स्थिति। तो अपभ्रष्ट स्थिति में इसका कोण है 180 डिग्री, और यह भुजा 6 भुजा 10 से मिलके एक ऐसी सीधी रेखा में परिवर्तित हो जाती है, और इस बिंदु और इस बिंदु के बीच में अधिक से अधिक दूरी कायम हो जाती है। अब इस परिस्थिति में कितनी दूरी होगी इस बिंदु और इस बिंदु में, क्योंकि यही दूरी होगी हमारे x की। तो x होगा 6 जमा दस बराबर 16 के। अगर x 16 है तो ये बन जाएगा एक अपभ्रष्ट त्रिभुज। यदि हम ऐसा नहीं चाहते, अगर हम एक दो डायमेंशन वाला त्रिभुज चाहते हैं तो x 16 से कम होना चाहिए। और आज हम जिस सिद्धांत के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है त्रिभुज असमिका प्रमेय, यानी ट्रायंगल inequality theorem. ये एक आधारभूत विचार है, यानी कि किसी भी एक भुजा का योग कम होगा अगर आपको अपभ्रष्ट त्रिभुज नहीं चाहिए अन्य दो भुजाओं के योग से। तो लेंथ या लंबाई किसी एक साइड या भुजा की कम होगी अन्य दो भुजाओं की लंबाई के योग से, will be less than the sum of the other two sides. लेकिन अपभ्रष्ट त्रिभुज की स्थिति में, जैसा कि आपने देखा, त्रिभुज एक रेखा खंड में परिवर्तित हो जाता है, उसकी एक ही डायमेंशन रह जाती है, और उस स्थिति में ये यहाँ पर कम या बराबर होगा। लेकिन हम अभी बात कर रहे हैं नॉन डिजेनरेट ट्रायंगल्स की, तो लंबाई एक भुजा की कम होगी अन्य दो भुजाओं की लंबाई के योग से, और केवल इस सिद्धांत के उपयोग से हम इस ही निष्कर्ष पर पहुँच सकते थे। ये देखिए, x यहाँ पर एक भुजा है, इसकी लंबाई को कम होना होगा इन दोनों भुजाओं की लंबाई के योग से, यानी कि x कम होगा 6 जमा 10, x कम होगा 16 से। So x has to be less than 16, और हमें यही रिजल्ट मिला था यहाँ पर भी। अब हम देखते हैं कि x कितना बड़ा हो सकता है या फिर x कितना छोटा हो सकता है, यानी how small can x be. तो ऐसे में हम ये देखेंगे कि 10 कम होगा 6 जमा x से, यानी अन्य दो भुजाओं की लंबाई के योग से कम होगा। और अगर हम घटाएँ 6 को दोनों पक्षों से यहाँ पर, तो हमें मिलेगा 4, और 4 छोटा है x से या x बड़ा है 4 से। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि आप ये समझ गए होंगे, और अगर आप नहीं समझे हैं तो अभ्यास करते रहें, क्योंकि ये ट्रायंगल inequality theorem जो है ये ज्योमेट्री का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है।